नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। मैं विद्याशंकर तिवारी हूँ। दिल्ली पुलिस के प्रदर्शन के बाद आज बारी दिल्ली के वकीलों की है। वकील जितने भी सात कोर्ट है वहाँ पे धरना प्रदर्शन कर रहे हैं और अब वो अपने लिए न्याय मांग रहे हैं। दिल्ली पुलिस अपने लिए कल न्याय मांग रही थी और धीरे धीरे इसका असर जो है दिल्ली से बाहर भी होने लगा है, जहाँ तहाँ से खबरें मिल रही है अलवर समेत कई जगहों से कि पुलिस और वकील का टकराव हो रहा है। इसी बीच ये भी खबर आई है कि दिल्ली पुलिस मुख्यालय पे जो है पैरामिलिट्री फोर्स तैनात कर दी गई है। सबसे बड़ी बात यह है कि आखिर इसकी नौबत क्यों आई, लेकिन ये नौबत क्यों आई इसके बारे में बात बाद में बात करेंगे। पहले बात करते हैं कि इस पूरे धरना प्रदर्शन और संघर्ष में अचानक Kiran Bedi जो है सेंटर स्टेज पे आ गई हैं और उनकी अचानक चर्चा होने लगी है। और चर्चा होने लगे, Kiran Bedi चुप रहें ऐसा हो नहीं सकता। फिलहाल वो पुडुचेरी की एलजी हैं और उन्होंने जो है दिल्ली पुलिस कर्मियों के स्टैंड का समर्थन किया है और साथ में पुलिस अधिकारियों को ये सलाह भी दी है कि जो उन्नीस सौ अट्ठासी में उन्होंने किया था, जिस तरीके से दृढ़ता का परिचय दिया था, वही दृढ़ता का परिचय मौजूदा अफसरों को भी देना चाहिए। स्टैंड पे कायम रहिए, अदरवाइज जो आपके मातहत अधिकारी काम कर रहे हैं उनका उनकी विश्वास बहाली कैसे होगी, उनका भरोसा आप में कैसे रहेगा। सवाल तो उन्होंने सही उठाया है कि जब भी नीचे के अफसर या पुलिसकर्मी काम करते हैं तो ऊपर वालों के भरोसे काम करते हैं। जब एक्शन लेते हैं तो भी होता है कि हमारा पुलिस अफसर ऐसा है जो किसी की नहीं सुनेगा, किसी के दबाव में नहीं आएगा। लेकिन यहाँ उल्टा हो रहा है। जो मौजूदा पुलिस कमिश्नर हैं अमूल्य पटनायक, उनके रिटायरमेंट में सिर्फ दो महीने का बाकी है और वो अपने पूरे महकमे में ढुलमुल रवैये को भी लेकर के जाने जाते हैं, यानी कि उनका कभी कोई बहुत किसी इशू पे सख्त स्टैंड नहीं रहा। जो सख्त स्टैंड रखेगा उसको कमिश्नर जल्दी बनाया भी नहीं जाता है। दो हज़ार सात में Kiran Bedi सिर्फ इसलिए पुलिस कमिश्नर नहीं बन पाई थी, मनमोहन सिंह प्रधानमंत्री थे, वो चाहते थे Kiran Bedi को पुलिस कमिश्नर बनाना, लेकिन कहते ये हैं कि जो पर्दे के पीछे से पूरी व्यवस्था देख रहे थे अहमद पटेल, वो राजी नहीं हुए थे, क्योंकि उन्हें इस बात का डर था कि Kiran Bedi कमिश्नर की कुर्सी पर बैठने के बाद इधर से जो निर्देश दिया जाएगा उसको ना भी कह सकती हैं, और इसी डर ने उनको पुलिस कमिश्नर नहीं बनने दिया था। आज के डेट में रीढ़ की हड्डी वालों को अब जिम्मेदारी का पद कहाँ दिया जाता है? उन्हें किसी को भी रीढ़ की हड्डी वाला अधिकारी नहीं चाहिए, हमेशा ऐसा आदमी चाहिए जो कि झुक जाता हो, जो कहा जाए उसको मान लेता हो। यही दिक्कत इसमें भी हुई है। अभी जो स्पेशल सीपी जो है संजय सिंह, जिनको कि पद से हटाया गया है, उनकी गलती सिर्फ इतनी थी कि जब उनके डीसीपी मोनिका भारद्वाज ने उनको बताया कि ऐसी ऐसी यहाँ की परिस्थितियाँ है और वकील ऐसे आक्रामक हो रहे हैं, तब वो खुद मौके पे पहुँच गए थे और जो है लाठीचार्ज का आदेश दिया था।
बात यहाँ तक आ रही है कि जिन पुलिस अधिकारियों की जो ड्यूटी थी उन्होंने निभाया, उसी का ये खामियाजा भुगत रहे हैं और अमूल्य पटनायक ने वो स्टैंड नहीं लिया जो उनको लेना चाहिए था। अब ये कहा जा रहा है कि केंद्रीय गृह मंत्री इस बात को लेकर नाराज़ है कि इतना देर क्यों लगा पूरे इशू को टेकल करने में। तीन बजे जब उनके यहाँ मीटिंग हुई अमित शाह के यहाँ, उसके बाद जो है दिल्ली हाई कोर्ट में अप्लीकेशन मूव किया गया कि जो भी ऑर्डर पास किया गया है उस पर स्पष्टीकरण जारी किया जाए। उसके बाद सबको नोटिस दिया गया और आज सुनवाई होने जा रही है। तो कहीं ना कहीं पूरे इशू को टेकल करने में लापरवाही हुई या समझ की कमी रही, अफसरों को ये समझ में नहीं आ रहा था कि करे तो क्या करे। एक बात ये भी आ रही है कि जब अफसर, पुलिस अफसर चारों तरफ से निराश हो गए कि कोई उनकी सुनी नहीं रहा है, दिल्ली हाई कोर्ट सुनी नहीं रहा है, तो उन्होंने भी अपने मातहतों को छोड़ दिया कि ठीक है, जो आपको करना है उसको कीजिए। तो ये भी माना जा रहा है कि इस धरना प्रदर्शन के पीछे कहीं ना कहीं सीनियर पुलिस अफसरों का भी इशारा था। और जिस तरीके से पूरे देश से आईपीएस एसोसिएशन है या पुलिसकर्मी हो, आ, उनको सपोर्ट मिला है, उससे भी ये पता चल रहा है कि किस तरीके से पुलिसकर्मी भी फ्रस्ट्रेटेड हैं। बहरहाल बात कर रहे थे Kiran Bedi की। Kiran Bedi ने ये जो स्टैंड लिया है, अब वो उसकी काफ़ी तारीफ़ हो रही है। तारीफ़ इसलिए भी हो रही है, कल किरण, Kiran Bedi को लेकर के we need you और के आपने बड़े बड़े बैनर पोस्टर देखे होंगे जिसमें Kiran Bedi का फ़ोटो लगा हुआ था और पुलिसकर्मी नारे लगा रहे थे कि हमें ऐसा आ, पुलिस कमिश्नर चाहिए। अब ऐसा पुलिस कमिश्नर कहाँ से लाएंगे, वो तो Kiran Bedi तो अब रिटायर हो चुकी हैं। बहरहाल हुआ क्या था उन्नीस सौ अट्ठासी में जो अचानक Kiran Bedi फिर से सुर्खियाँ बन गई। उन्नीस सौ अट्ठासी में ये हुआ था कि इसी नॉर्थ डिस्ट्रिक्ट की जो है डीसीपी हुआ करती थी Kiran Bedi, और सेंट स्टीफन से एक वो वकील पकड़ा गया था चोरी के आरोप में। तो पुलिस का कहना था कि हमें ये नहीं पता था कि ये वकील हैं कि क्या है। उसने जो है कोर्ट में हाजिर किया, इसी तीस हजारी कोर्ट में हाजिर किया गया था। तो उनको हथकड़ी में लाया गया था, जिसका कि वकीलों ने विरोध किया कि वकील को हथकड़ी में क्यों पेश किया जा रहा है। वहीं से पुलिस और वकीलों में थोड़ा हॉट टॉक हुआ, फिर संघर्ष की स्थिति बन गई। फिर वकील पहुंचे डीसीपी नॉर्थ के पास, यानी Kiran Bedi के पास, ये बताने के लिए कि आपकी पुलिस ऐसे कर रही है। कहते ये हैं कि वहीं पे Kiran Bedi से भी उनकी हॉट टॉक हो गई दफ्तर में ही, यानी कि डीसीपी नॉर्थ के दफ्तर में ही। और फिर उन्होंने जो है Kiran Bedi जब पुलिस वकीलों ने बदतमीजी की तो Kiran Bedi ने जो है लाठीचार्ज का आदेश दिया और फिर जो है वकीलों को दौड़ा दौड़ा के पीटा गया था। उसका नतीजा ये हुआ कि उन्नीस सौ अट्ठासी का दिल्ली से शुरू हुआ पुलिस और वकीलों का संघर्ष पूरे देश में फैल गया था। दो महीने बाद Kiran Bedi को सरकार को पोस्ट से हटाना पड़ा था, लेकिन पूरे देश में Kiran Bedi, जो पहले क्रेन बेदी के नाम से जानी जाती थी, वो Kiran Bedi Kiran Bedi हो गई थी। Kiran Bedi की अलग कहानी है कि प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी की गाड़ी उन्होंने कैसे हटवाई थी। उन्होंने नहीं हटवाई थी, निर्मल सिंह नाम के एक ईसाई थे, उन्होंने उठा लिया था। बस उन्होंने इतना किया था कि जब वो इन्होंने बताया कि ऐसे ऐसे इंदिरा गांधी की गाड़ी को हमने गलत जगह पे पार्क की हुई थी, उसको उठा लिया है, तो Kiran Bedi ने उनको शाबाशी दी थी कि बहुत अच्छा किया।
उन उस उस एसआई का सपोर्ट किया था, लेकिन वो भी क्रेडिट उन्हीं के नाम गया था, तभी से उनको Kiran Bedi कहा जाने लगा था। बहरहाल तो अब जो वो चर्चे में आई हैं तो उन्होंने दिल्ली पुलिस कर्मियों का एक बार फिर से सपोर्ट किया है और जो पुलिस कमिश्नर समेत तमाम अधिकारी हैं उनको सीख दी है कि स्टैंड लेना सीखिए। तो देखते हैं कि उनकी सीख से ये लोग कितना सीखते हैं। बहरहाल दिल्ली पुलिस कर्मियों में Kiran Bedi बहुत ज़्यादा लोकप्रिय हो रही हैं आजकल कि उन्हें ऐसे अफसरों की ज़रूरत है। क्या केंद्र सरकार भी सोचेगी कि वाकई में ऐसे सख्त अफसरों की ज़रूरत है जो यहाँ के लॉ एंड ऑर्डर को संभाल सके? क्योंकि ये तो जो तैनाती देने वाले लोग हैं उनको सोचना होगा कि उन्हें लिजलिजे अफसर चाहिए या सख्त स्टैंड लेने वाला अफसर चाहिए, ये उनको तय करना है और उन्हीं के तय करने से Kiran Bedi जैसे अधिकारी मिलेंगे और नहीं तो फिर जो है उन्हीं से काम चलाना पड़ेगा। देखते हैं आगे क्या होता है। तो आप ऐसी खबरों के लिए देखते रहिए हमारा digital channel InKhabar. Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।